Hello everyone, versatile nature channel में आपका हार्दिक स्वागत है। तो आज हम Croton Plant के बारे में बात करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं Croton Plant, और यहाँ पे मैंने croton की सारी वैरायटीज़ रखी हुई है। ये आप देख सकते हैं इसकी जो फॉलिएज है बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लगता है ये प्लांट, और पत्तियों के लिए ही ये जाना जाता है। बहुत ही सुंदर सी इसकी पत्तियाँ होती है और इसकी पत्तियों में ये धीरे-धीरे कलर चेंजेस चलते रहते हैं। जैसे जैसे ये प्लांट मैच्योर होता है वैसे वैसे इस तरीके की पत्तियाँ हो जाती है, थोड़ा सा रेडिश कलर लिए हुए। अभी ये जो प्लांट है वो आ, बिल्कुल कह सकते हैं कि ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है इस प्लांट को मेरे गार्डन में, आ, तो इसलिए अभी इसकी जो पत्तियाँ हैं वो धीरे-धीरे रेड कलर में चेंज हो रही है। पहले इसमें ग्रीन और येलो कलर आता है, उसके बाद थोड़ा सा रेड, रेड कलर आ जाता है। तो इस तरीके से इसकी पत्तियाँ जो है वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है। ये आप देख सकते हैं इस तरीके की पत्तियाँ हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा सुंदर प्लांट होता है ये। ये जो वैरायटी है ये बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। और इसके अलावा भी बहुत सारी वैरायटी है croton में। ये जो वैरायटी है ये छोटे प्लांट्स जो है ये आपको फोर्टी टू फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाएंगे, और जो बड़े प्लांट्स हैं वो आपको वन फिफ्टी टू टू हंड्रेड की रेंज में मिल जाएंगे नर्सरी में। जहाँ तक इसकी सॉइल मिक्स की बात है तो वेल ड्रेन सॉइल रखनी चाहिए। बिल्कुल आप एक पार्ट गार्डन सॉइल ले लीजिए, एक पार्ट रिवर सैंड ले लीजिए और एक पार्ट जो है इसमें कंपोस्ट आप ऐड करना चाहें वो ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सैंडी सॉइल इसकी रखनी पड़ती है। और जहाँ तक गर्मियों में इसमें वाटरिंग की बात है तो आप डेली वाटर कर सकते हैं, लेकिन अभी मौसम चेंज होता रहता है, कभी बारिश आ रही है, इस तरीके का मौसम है तो आप टॉप सॉइल चेक करके वाटरिंग कर सकते हैं। और इसे बिल्कुल लो लाइट वाले एरिया में ना रखें, नहीं तो इसकी जो पत्तियां हैं उसमें इस तरीके का फॉलिएज नहीं आएगा। तो इसे ऐसे एरिया में रखना है जहाँ पर इसे मॉर्निंग की दो से तीन घंटे की धूप अगर मिल जाए तो मॉर्निंग की दो घंटे की धूप इसके लिए वैसे काफ़ी होती है। उससे इसकी जो पत्तियां होती है उसमें बहुत अच्छा फॉलिएज आ जाता है। और आप इस तरीके के पॉट में इसे लगा सकते हैं। मैंने इसे सीमेंट के पॉट में भी लगा रखा है एक प्लांट को, और बाकी प्लांट्स को मैंने प्लास्टिक के जो दस इंच तक के गमले होते हैं उनमें लगा रखा है। तो ये आप देख सकते हैं दस इंच तक के गमले से लेकर आप इसे बारह तेरह इंच के गमले में भी लगा सकते हैं। और इसे ऐसे एरिया में रखना है जहाँ पर इसे मॉर्निंग सनलाइट मिलती रहे। बिल्कुल इंडोर समझ के इस प्लांट को बिल्कुल इंडोर नहीं रखना है, नहीं तो ये पत्तियों का जो कलर है वो बहुत अच्छे से शेड्स निकल कर नहीं आते हैं। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है। जहाँ तक इसमें फर्टिलाइज़र की बात है तो बहुत ज़्यादा इसे फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि मैंने इसे लगाने के बाद में अभी तक इसे कोई ज़्यादा फर्टिलाइज़र नहीं दिया है। तो अब इसे अगर फर्टिलाइज़ करना भी चाहें तो बारिश के बाद में फर्टिलाइज़ कर सकते हैं। अभी तो इसे नॉर्मली ग्रो होने दीजिए क्योंकि अभी मैंने इसे ज़्यादा दिन नहीं हुए लगाए हुए। तो ये देखिए आप इसे, इतनी अच्छी सी इसकी पत्तियाँ होती है, बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है। आप इसका कलेक्शन करके और एक पूरा croton का कलेक्शन बना सकते हैं। तो ये एक वैरायटी बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट है। इसके अलावा भी इसमें बहुत सारी वैरायटी आती है। अगर आप इसमें फर्टिलाइज़र देना चाहें तो थोड़ी सी हल्की गुड़ाई करके और फिर आप इसमें फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। और जो भी नीचे जो गमले को पत्तियाँ टच कर रही है उन्हें आप थोड़ा सा हटा सकते हैं। और गुड़ाई करके आप इसमें वर्मी कंपोस्ट भी डाल सकते हैं, काउडंग भी डाल सकते हैं। तो ये एक वैरायटी है croton की और ये दूसरी वैरायटी और ये इसी वैरायटी का छोटा प्लांट है, देखिए ग्रो हो रहा है अभी। और ये एक तीसरी वैरायटी है और ये जो वैरायटी है ये भी बहुत ज़्यादा सुंदर है। इसमें भी आप देख सकते हैं पत्तियों पत्तियाँ जो है वो कितनी ज़्यादा ब्यूटीफुल सी पत्तियाँ हैं। बहुत ही प्यारा कलर है इस, इसका भी और थोड़ा डार्किश कलर है, थोड़ा येलोइश कलर है और मिक्स है। तो और इसकी जो पत्तियाँ हैं वो आप देख सकते हैं इस तरीके से बहुत ही डिफरेंट टाइप की लंबी लंबी सी पत्तियाँ हैं। तो ये एक डिफरेंट croton है। इसके अलावा भी बहुत सारी वैरायटीज़ आपको नर्सरीज़ पे मिल जाएगी, तो वो भी आप देख सकते हैं। हमारे यहाँ भी नर्सरी तो ज़्यादा ओपन नहीं है, बहुत कम नर्सरीज़ जो है वो ओपन है और ज़्यादा प्लांट भी अभी बाहर से नहीं आ रहे हैं। तो ये सारी जो वैरायटीज़ है ये आपको हंड्रेड टू हंड्रेड तक में मिल जाती है। डिपेंड करता है कि प्लांट बड़ा है या छोटा है, इस तरीके से साइज़ पर डिपेंड कर जाता है। तो Croton Plant की आप इसी तरीके से केयर कर सकते हैं। जहाँ तक और फर्टिलाइज़र की बात है कि आप कब दें फर्टिलाइज़र, तो मैं तो अभी बारिश में फर्टिलाइज़र नहीं दूंगी। जब अब बारिश आएगी तो फर्टिलाइज़र नहीं दूंगी, क्योंकि फर्टिलाइज़र की अभी इसे ज़रूरत भी नहीं है। नॉर्मल ग्रो हो तो अच्छा है। और ये देखिए, ये इसमें एक और वैरायटी है, थोड़ी येलोइश कलर में है और ये यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे मॉर्निंग की प्रॉपर धूप मिल जाती है, इसलिए ये बहुत अच्छा ग्रो हो चुका है। और ये बहुत पुराना प्लांट है और मैंने इसे बहुत बार कट भी किया है और फिर भी ये देखिए बार बार ग्रो हो जाता है। इसमें जहाँ तक पेस्ट की बात है तो यहाँ पे इसमें मैंने मिली बग्स का अटैक देखा है कि मिली बग्स का अटैक हो जाता है, तो उससे बचने के लिए आप इसमें नीम ऑयल स्प्रे कर सकते हैं या फिर पानी में शैम्पू मिला के स्प्रे कर सकते हैं। इस तरीके से मिली बग्स को आप हटा सकते हैं वाटर स्प्रे करके।
तो ये प्लांट जो है इनमें बस यही प्रॉब्लम्स होती है थोड़ी बहुत। बाकी ये जो प्लांट है वो मॉइस्चर पसंद करता है, लेकिन सौगी मिट्टी नहीं होनी चाहिए। बस इसी बात का ध्यान रखना है। समर में बस इस प्लांट की इसी तरीके से केयर करनी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। Thank you so much, bye bye.